हे गाइस तो मैं अभी थोड़ी देर पहले Vijay devarakonda की movie the family star देखकर आया हूँ। सच बताऊँ यार, इस मूवी से मेरी एक्सपेक्टेशंस काफ़ी ज़्यादा थी, क्योंकि ये वही डायरेक्टर है जिन्होंने गीता गोविंदम जैसी मूवी बनाई है और सच में यार वो मूवी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। सच में उस मूवी का मैं फ़ैन हूँ और उस मूवी के कारण ही शायद मैं विजय का इतना बड़ा फ़ैन बना था। उसके बाद मुझे उनकी डियर कॉमरेड भी काफ़ी पसंद आई थी। फिर उसके बाद मैंने अर्जुन रेड्डी देखी थी और वो भी मुझे काफ़ी पसंद आई थी। और उसके बाद जो अगर हम उनकी लेटेस्ट मूवी की बात करें लाइगर, तो वो मुझे पर्सनली इतनी खास नहीं लगी थी। लेकिन हाँ आ, उनकी जो उस टाइम की मूवीज़ थी गीता गोविंदम वगैरह जो हमने लॉकडाउन के टाइम देखी थी, मतलब मैंने तो लॉकडाउन के टाइम ही देखी थी और सच में यार उन मूवीज़ का मैं फ़ैन हूँ। और जब वो ही डायरेक्टर वही एक्टर वापस साथ में आ रहे हैं तो एक्सपेक्टेशंस काफ़ी ज़्यादा थी, लेकिन ये मूवी उतना डिलीवर नहीं कर पाई है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ इस पर तो मैं आगे आगे वीडियो में बात करूँगा। अगर मैं इसकी कहानी की बात करूँ तो ये कहानी गोवर्धन और इंदू की। गोवर्धन जो कि एक family star रहता है, family star मतलब वो अपने सिंगल हैंडेडली अपनी पूरी जॉइंट फैमिली को होल्ड करता है, सबको खुश रखने की कोशिश करता है। और इसी बीच एंट्री होती है इंदू की। इंदू एक टेनेट की तरह इनके घर में आती है, टेनेट यानी किराएदार की तरह। और उसके बाद क्या कुछ होता है यही सब हमें इस मूवी में देखने को मिलता है। अगर मैं इसके स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली इस मूवी के स्क्रीन प्ले काफ़ी ज़्यादा बिखरा हुआ है। सच में स्टार्टिंग में ये मूवी काफ़ी अच्छे स्टार्ट लेती है, काफ़ी अच्छे से स्टैब्लिश करती है चीज़ों को, हमें कैरेक्टर्स के साथ काफ़ी अच्छे से इंट्रोड्यूस कराया जाता है, बताया जाता है ये कैरेक्टर्स किस तरह के, किस तरह के उनके बीच के डायनामिक्स हैं, क्या कुछ हो रहा है इस घर में। वो सारी चीज़ें इतनी अच्छी तो हैं कि हमारे स्टार्टिंग से ही इस मूवी में एक ठीक ठाक सा कनेक्शन बन जाता है और हम जानना चाहते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। लेकिन फिर जिस तरह से ये मूवी आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, वो सारी चीज़ें पर्सनली मुझे कुछ खास पसंद नहीं आई है। ऐसा लग रहा था डायरेक्टर के पास काफ़ी कुछ दिखाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन किसी भी चीज़ को वो प्रॉपरली टच नहीं कर पाया। जो इस मूवी का सेकंड हाफ है वो तो काफ़ी ज़्यादा बिखरा हुआ लगता है। बात करूँ कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स की, कैरेक्टर्स में इतनी जान नहीं है कि हम इन कैरेक्टर्स के साथ पूरी तरह से इमोशनली कनेक्ट हो पाएँ, जबकि एक फैमिली ड्रामा है तो इन कैरेक्टर्स के साथ हमें पूरी तरह से इमोशनली कनेक्ट होना चाहिए था, लेकिन हम ऐसा नहीं कर पाते हैं। जो कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स हैं उनमें भी उतनी डेप्थनेस नहीं है कि हम इनके कैरेक्टर, इनके पीछे जो डायनामिक्स हैं उसे पूरी तरह से फील कर पाएँ, जो कि काफ़ी ज़्यादा बुरी बात है। ट्विस्ट के नाम पे आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता है। ये पूरी मूवी काफ़ी ज़्यादा फ्लैट और प्रेडिक्टेबल रहती है, आपको पहले से ही पता होता है कि आगे जाके क्या कुछ हो सकता है। ऑल दो कुछ चीज़ें हैं जो आपको शायद सरप्राइज कर सकती हैं, लेकिन ओवरऑल ये इस मूवी में ट्विस्ट के नाम पर आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता है। फ्लॉज काफ़ी हैं और भी, जैसे इस मूवी की जो लेंथ है वो भी मेरे ख्याल से कम की जा सकती थी, और भी काफ़ी सारी चीज़ें जिन पर बात की जा सकती है, लेकिन अगर मैं उन सारी चीज़ों पर बात करने गया तो स्पॉइलर दे बैठूंगा, इसलिए मैं उन चीज़ों पर बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, प्रॉब्लम्स काफ़ी ज़्यादा है। बात करूँ एक्टर्स की परफॉर्मेंस की, तो दोनों ही लीड कैरेक्टर ने धमाकेदार काम करा। सच में विजय और मृणाल की जो केमिस्ट्री है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिख के आती है और सच में अच्छा लगता है दोनों को साथ में देखना स्क्रीन पर। दोनों का काम भी काफ़ी अच्छा है, जो बाकी की सपोर्टिंग कास्ट है उनका काम भी काफ़ी अच्छा है। बात करूँ डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन बिलो एवरेज है। डायरेक्टर से मुझे पर्सनली काफ़ी उम्मीद थी। गीता गोविंदम जिस तरह की उन्होंने मूवी बनाई थी विजय के साथ, ऐसा लग रहा था कि इस बार भी वो कुछ वैसे ही मैजिक क्रिएट कर पाएंगे, लेकिन ऐसा करने में वो पूरी तरह से फेल हुए।
उनके पास स्क्रिप्ट ठीक ठाक थी, लेकिन जो एग्जीक्यूशन था वो काफ़ी ज़्यादा बिलो एवरेज था। जो एडिटिंग है वो भी मेरे ख्याल से थोड़ी और बेटर होनी चाहिए थी। जैसा मैंने बताया इस मूवी की जो लेंथ है वो कम की जा सकती थी। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो काफ़ी अच्छी है। तो ओवरऑल मुझे ये मूवी बिलो एवरेज लगी। मुझे इस मूवी से एक्सपेक्टेशन ज़्यादा थी, हो सकता है इसलिए इसलिए शायद मुझे ये मूवी थोड़ी ख़राब लगी हो। आ, हो सकता है आ, अगर आप लोगों ने इस तरह की मूवी ज़्यादा नहीं देखी या फिर इस मूवी से आपको बिल्कुल ही एक्सपेक्टेशंस नहीं है तो शायद ये मूवी आपके लिए वन टाइम वॉच बन सकती है। लेकिन मैं तो इस मूवी को रिकमेंड नहीं कर पाऊंगा। और अगर आप लोगों ने मूवी देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपकी मूवी कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।